हेलो नमस्कार। कक्षा कक्षा 12 का जो syllabus है उसमें हमने रे ऑप्टिक्स कंप्लीट कर लिया, इसको मिटा देते हैं अभी। और अब हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे, वो है wave optics. wave optics, तरंग प्रकाशिकी। जैसा कि हमने पहले भी बात कर ली थी कि तरंग प्रकाशिकी और किरण प्रकाशिकी दोनों मिलाकर एक यूनिट है और दोनों में से ही क्वेश्चन आते हैं। लेकिन किरण प्रकाशिकी में जो क्वेश्चन नंबर नॉर्मली 30 या 29 पूछ लिया जाता है वो 4 नंबर का आता है, उसके अथवा में जो क्वेश्चन आता है वो इससे आता है, wave optics से, तरंग प्रकाशिकी से आता है। इसलिए इसमें से 4 नंबर का क्वेश्चन इसमें से भी आएगा, इस चैप्टर से भी। तो अगर दोनों को आप अच्छी तरह से कर लेते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं रहेगी, आप जो भी अच्छे से क्वेश्चन आता हो वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो रे ऑप्टिक्स से भी आते हैं, उनमें कोई अथवा नहीं होता है, और wave optics से भी है, यानी इससे भी आएंगे। अगर शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें तो इस चैप्टर से शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे और जिनके अथवा में कुछ नहीं होगा वो हमें करने ही होंगे, तो वो रे ऑप्टिक्स में से भी आएंगे, wave optics में से भी आएंगे। ये तो इसकी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात। अब आगे हम इसमें टॉपिक वाइज आगे चलते हैं। डे 170 में आगे अब। और ये इस साल जो है वो चैप्टर संख्या 12 है, ये इस साल, इस साल का मतलब 2020-21 के सेशन में। अगले साल, इस साल में ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगले साल syllabus NCERT का आ रहा है, तो physics में वैसे कुछ चेंज होता नहीं है, जो चैप्टर की नंबरिंग है वो चेंज हो जाएगी। 2021 के बाद में जो syllabus है उसमें ये चैप्टर संख्या 9 है NCERT का। टॉपिक हमारे वही रहेंगे, कंटिन्यू वही करेंगे हम सारे टॉपिक syllabus के अकॉर्डिंग, वही राजस्थान बोर्ड में भी वही है और NCERT का जब syllabus आ जाएगा ऑल ओवर इंडिया में सेम चल रहा है तो वो भी उसके अंदर भी वही है। तो अब हम इसमें शुरू करते हैं तरंग प्रकाशिकी। तरंग प्रकाशिकी में प्रकाश तरंगों की हम बात करेंगे। वैसे विद्युत चुंबकीय तरंगे हम पढ़ेंगे, एक चैप्टर आएगा सबसे लास्ट में पढ़ेंगे उसके बारे में, विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो उसमें सभी तरंगों का अलग अलग जो विवरण है वो दिया गया है, उसमें बात करेंगे हम सभी के बारे में। उनमें से एक तरंगे रहती है प्रकाश तरंगे, जिनकी उपस्थिति में हम वस्तुओं को देख पाते हैं, वो प्रकाश तरंगे रहती हैं। इन प्रकाश तरंगों की बात ही हमने रे ऑप्टिक्स में की थी, इन्हीं के बारे में wave optics में करेंगे। इनके बारे में अलग अलग वैज्ञानिकों ने अलग अलग सिद्धांत दिए थे, हम अभी उनमें डिटेल में अभी नहीं जाएंगे। जैसे न्यूटन ने दिया था एक कणिका सिद्धांत, मैक्स प्लांक ने दिया था क्वांटम सिद्धांत, quantum theory of Max Planck. De Broglie scientist था, डी ब्रोगली, उसने दिया था dual nature of particle, of particle of light भी कहा था। तो ये कुछ सिद्धांत हैं जिनके बारे में, इनके बारे में हम बाद में पूरा पूरा चैप्टर आएगा, प्लांक क्वांटम सिद्धांत बहुत डिटेल से पढ़ेंगे, ड्यूअल नेचर भी हम डिटेल से पढ़ेंगे, तो उसकी बात हम बाद में कर लेंगे। इस चैप्टर के बाद में ये प्रोसेस शुरू होने वाला है, ठीक है। इन्होंने सभी ने प्रकाश के अलग अलग तरीके से व्याख्या की। जैसे प्लांक ने कहा था प्रकाश जो है वो ऊर्जा के छोटे छोटे पैकेट में आगे बढ़ता है, तो ऊर्जा का जो मान है वो उसकी पैकेट की जो आवृत्ति है, तरंगों की आवृत्ति, उसके समानुपाती होता है। कक्षा ग्यारह में केमिस्ट्री में ये बातें आ जाती हैं, E is equal to, physics में भी आते हैं, E is equal to H nu, ये प्लांक का सिद्धांत है, मैक्स प्लांक का सिद्धांत है। इसी तरह डी ब्रोगली ने बताया था कि प्रकाश की द्वैत प्रकृति होती है, प्रकाश कण की तरह भी व्यवहार करता है और तरंग की तरह भी व्यवहार करता है। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। अभी हम तरंग प्रकाशिकी के कुछ बिंदुओं पर बात करते हैं, जिनमें सबसे पहले लेते हैं तरंगाग्र। हाइगेंस के तरंग सिद्धांत को हम पढ़ेंगे, हाइगेंस के तरंग सिद्धांत को नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। हाइगेंस वेव थ्योरी, हाइगेंस का तरंग सिद्धांत। लेकिन इसके लिए हमें पहले कुछ बातें पढ़नी है, वो उनमें के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात आती है तरंगाग्र, wave front, क्योंकि जब ये सिद्धांत हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में तब हम इन्हीं की बात करेंगे। ये इस चैप्टर का बेस है जो हम शुरू कर रहे हैं। यानी चैप्टर का अगर सही बात करें तो पहला टॉपिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अभी चैप्टर यहीं से स्टार्ट हो रहा है, तरंगाग्र। तरंगाग्र क्या है? किसी भी क्षण किसी बिंदु से समान समय में समान कला में कंपन करने वाले बिंदुओं का बिंदुपथ होता है, उसे तरंगाग्र कहते हैं। <clears throat> अभी थोड़ी सी मुश्किल है, समझ में नहीं आई होगी। अब हमने इसको सिंपल लैंग्वेज में बात कर लें कि अगर किसी तालाब में हम पत्थर डालें तो वहां क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, गोलाकार हमें तरंगे उत्पन्न होती हुई दिखाई, तरंग कह सकते हैं उनको, तरंगे, भंवर कहते हैं उनको, भंवर, भंवर उत्पन्न होते हुए दिखाई देते हैं। जो क्या दिखाई देते हैं कि आगे पहले जहां पत्थर डला है वहां छोटा सा होगा, फिर आगे फिर और बड़ा हो जाएगा, वो भी क्या होगा, गोलाकार, और बड़ा होगा, और बड़ा होगा, और बड़ा होगा, और बड़ा होगा, और ज्यादा तेजी से अगर गिरा है वहां फोर्स ज्यादा लगा है तो वो दूरी तक जाएंगे और धीरे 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 आगे तक बढ़ते रहेंगे और लास्ट में हमें वो प्लेन होते हुए दिख जाएंगे। वो तरंगाग्र ही है। अब वो कैसे बने? पत्थर डला यहाँ, इसी बात को हम अगर ये समझ लेंगे तो इसी बात को हम लिख देंगे शब्दों में, अपने लैंग्वेज में इसकी डेफिनेशन बना सकते हैं। जो नॉर्मली वैसे ध्यान रखें कि उन बिंदुओं का बिंदु पर जो समान कला में किसी समान समय में क्षण पर, विशेष क्षण पर और कंपन करते हैं, तो उसको हम ऐसे समझ लेते हैं कि ये पत्थर है जिसको तालाब में डाला गया है, ठीक है। और इसके बाद क्या होता है, यहाँ से तरंग उत्पन्न होती है जो अपनी ऊर्जा को आगे बढ़ाती है, सभी तरफ बढ़ाती है। तो यहाँ अगला हमें ये दिखाई देता है, अगला घेरा यहाँ बन गया, अगला घेरा यहाँ बन गया, अगला यहाँ बन गया। यहाँ हमें क्या होता है, ऐसे नहीं दिखाई देता, कोई घेरा ऐसे नहीं दिखाई देता कि ये कोई ऐसा ही नहीं दिखा, ऐसा दिखाई नहीं देता है। क्यों नहीं देता है? क्योंकि यहां से अगर कोई कण 10 सेकंड में यहां पहुंचा है तो 10 सेकंड में इधर भी उतनी ही दूरी तय करके पहुंचा है, इधर जो गया है वो भी उतनी ही दूरी तय करके पहुंचा है, इधर जो गया है वो भी इतनी दूरी। रियल में तो एनर्जी ट्रांसफर होता है यहाँ से और इतनी दूरी करके यहाँ पहुंचा है। ऐसे ही प्रत्येक बिंदु पर जब हम देखेंगे, प्रत्येक बिंदु पर देखेंगे तो ये सारे बिंदु मिलकर किसका बना निर्माण कर लेंगे, जैसे समतल पे हम बना रहे हैं तो वृत्त का निर्माण कर लेंगे, ठीक है। रियल में तो क्या होता है, गोलाकार रहता है ये, प्रकाश के लिए बात करें तो, तो ये एक इस तरह का भाग बन जाएगा ये। तो इसकी अब इसको डिफाइन अब कर लेते हैं हम इसी परिभाषा को दोबारा फिर, कि क्या होता है तरंगाग्र। ये बिंदु है ना, इनको हमने इनके रास्ते को मिलाया, इनके पथ को मिलाया है, तो ये तो हो गया क्या, बिंदु पथ, बिंदु पथ यानी इन बिंदुओं को मिलाने वाला रास्ता बिंदु पथ। किन बिंदुओं का बिंदु पथ? जो किसी निश्चित बिंदु से, ये हो गया निश्चित बिंदु, समान समय में, समान समय में, जितने समय में अगर ये मान लो 10 सेकंड में यहां पहुंच रहे हैं और ये 10 सेकंड में आगे पहुंच जाएगा, तो ये तो क्या होगा, पूरा गोलाकार भाग नहीं बनेगा। इसलिए समान समय में पहुंच रही है उन बिंदुओं का बिंदु पथ जो समान समय में क्या करते हैं, निश्चित कला में कंपन करते हैं। निश्चित कला में कंपन करने का मतलब है कि ये यहाँ उतने ही समय में पहुंचते हैं, इधर भी उतने ही समय में पहुंचते हैं, इधर भी उतने ही समय में पहुंचते हैं। इसे क्या कहते हैं, तरंगाग्र कहते हैं। तो तरंगाग्र को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। क्या होता है, उन बिंदुओं का बिंदु पथ जो किसी निश्चित बिंदु से समान समय में समान दूरी तय करके कंपन करते हैं या समान कला में कंपन करते हैं, उसे कहते हैं तरंगाग्र। ये तो आ गई बात तरंगाग्र की, ध्यान रखिए भी, परिभाषा महत्वपूर्ण है, ये पहली परिभाषा है लेकिन महत्वपूर्ण है ये। अब इसमें हम बात करेंगे आगे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तरंगाग्र के प्रकार, तरंगाग्र तीन प्रकार के होते हैं भी। अब प्रकारों की बात कर लेते हैं हमने। तरंगाग्र होते हैं तीन प्रकार के और इनमें से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है।
तो उन बिंदुओं का बिंदु पथ जो किसी निश्चित बिंदु से समान समय में समान कला में कंपन करते हैं तरंगाग्र कहलाता है। प्रकार कितने होते हैं इसके? कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं इसके। तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं, नाम लिखते हैं पहले तो हम, फिर उनको साथ साथ ही बात करेंगे। पहला जो प्रकार है वो होता है गोलीय तरंगाग्र, जिसको हम बना चुके हैं अभी, हमने समझने के लिए उसी को बनाया था, गोलीय तरंगाग्र, spherical wavefront. दूसरा होता है belnakar tarangara और तीसरा होता है समतल तरंगाग्र, plane tarangarra, प्लेन, और ये होता है सिलेंड्रिकल। अब तीनों की हमें डिफाइन करते हैं, तीनों की क्वेश्चन आता है बिल्कुल सिंपल सा, ऐसा क्वेश्चन आएगा आपको एग्जाम में। इस बार तो थोड़ा पैटर्न भी चेंज कर दिया है, वैसे वाले भी आगे तो टिक ही करना होगा। टिक करने का मतलब उसका ऑप्शन लिखना होगा ए बी या से। और वन वर्ड जो क्वेश्चन आते हैं, एक नंबर के जो क्वेश्चन आते हैं उनमें एक सिंगल वर्ड ही लिखना होगा, वन वर्ड ही लिखना होगा, इसका सिंगल वर्ड ही लिखना होगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर ध्यान से समझ लेंगे तो साथ साथ ही याद हो जाएगा अभी बिना लिखे भी। गोलीय तरंगाग्र क्या होता है? सबसे पहली बात तो इनमें दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात तो ये स्रोत कैसा होता है, दूसरा उस स्रोत से तरंगाग्र कैसा बनता है। तो गोलीय बन रहा है तो ये तो हमने लिख ही दिया गोलीय बन रहा है। अब ये ध्यान रखना कौन से स्रोत से बनता है। देखो जब हम किसी तालाब में पत्थर डालते हैं, उसी उसी एग्जाम्पल को मैं फिर रिवाइज कर देता हूं। जब हम किसी तालाब में पत्थर डालते हैं तो तालाब तो बहुत बड़ा है, उसकी तुलना में पत्थर क्या है, बिल्कुल छोटा है। इसका मतलब क्या है, पत्थर बिंदु के समान मान सकते हैं, छोटा बिंदु, बिंदु के समान मान सकते हैं। तब कैसे तरंगाग्र उत्पन्न हुए उसमें? गोलाकार तरंग नीचे भी उत्पन्न हुए हैं उसके अंदर, ठीक है। तो गोलाकार तरंगाग्र उत्पन्न हुए हैं। इसका मतलब यदि स्रोत बिंदु के समान हो तो उत्पन्न तरंगाग्र गोलाकार तरंगाग्र होते हैं। ये बात आपको इसके अंदर लिखनी है। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण वर्ड क्या है? बिंदु समान स्रोत होना चाहिए। अब यहां से दो तरह की बात कर लेते हैं, तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला, बिंदु समान स्रोत हो तो तरंगाग्र किस प्रकार के होंगे? किस प्रकार के? गोलाकार। गोलाकार तरंगाग्रों के लिए स्रोत कैसा होना चाहिए? कैसा होना चाहिए? बिंदु समान होना चाहिए। और तीसरा, बिंदु समान स्रोत से निर्मित तरंगाग्रों को का चित्र बनाइए, ऐसे पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये बिंदु समान स्रोत है, ये नहीं लिखना कि गोलाकार होता है। क्या पूछ रहे हैं? चित्र बनाइए। तो चित्र कैसे बनाएंगे? ये तो हो गया बिंदु समान स्रोत, ये हो गया पहला wave front, दूसरा तरंगाग्र, तीसरा, इनकी डिटेल में आगे और बात करेंगे हम, हाइगन के, हाइगन वैज्ञानिक का नाम है, उसके सिद्धांत के अनुसार। तो ये क्या हो गया, जब इतनी दूर देखेंगे तो समान कला में समान समय में पहुंच रहे हैं, यहाँ पर पहुंचने वाले, तो ये ये बन गया गोला, ये बन गया, ये बन गया। तो कैसा तरंगाग्र है ये? गोलाकार तरंगाग्र है। तो आपको शॉर्ट में यही बात ध्यान रखनी है कि अब इसको थ्योरी में भी लिखो तो क्या लिखना है, यदि स्रोत बिंदु के समान हो तो निर्मित तरंगाग्र गोलाकार तरंगाग्र होते हैं। हम ये बात कर रहे हैं किसके लिए? प्रकाश के लिए। किसके लिए? प्रकाश के लिए। जैसे बल्ब है, बल्ब लगा है दीवार पे, यहाँ ये दीवार, अब यहां से जो रोशनी आती है वो, वो रोशनी कोई ये है क्या कि इधर ही आती है या इधर ही आती है, किधर जाती है? वो सब तरफ जाती है। यानी इससे उत्पन्न तरंगाग्र ये एक बिंदु के समान है, क्योंकि हम जब अगर 200 मीटर दूर देखते हैं तो भी हमें वहां से प्रकाश दिख रहा है, इसका मतलब वहां से उत्पन्न होने वाला प्रकाश हमारी आंखों तक पहुंच रहा है, इसलिए हमें दिख रहे हैं, पहुंचता नहीं तो दिखता नहीं। तो इसका मतलब ये जा तो सभी तरफ रहा है, सभी तरफ बढ़ रहा है आगे समान रूप से। अब कोई कहते भी दीवार के पीछे नहीं दिख रहा, तो दीवार के पीछे ये किसने रोक लिया इसको आगे? दीवार ने रोक लिया, लेकिन उत्पन्न तो हो ही रहे हैं, तरंगाग्र तो उत्पन्न हो रहे हैं, यहाँ टकरा के वापिस परावर्तन हो रहा है, <coughs> इस तरह से आगे बढ़ रहे हैं। इसका मतलब बल्ब जो है वो एक बिंदु समान स्रोत उसको माना जा सकता है, उससे उत्पन्न तरंगाग्र कैसे होंगे? गोलाकार होंगे। कैसे होंगे? गोलाकार होंगे। सूर्य भी एक इतनी दूरी के लिए देखें तो एक बिंदु समान स्रोत है, इसीलिए उसका, उसका जो तरंगाग्र है वो भी कैसे जाते हैं, वो ऐसे गोलाकार सब तरफ फैलते हैं, सब तरफ प्रकाश उसका फैलता है। अभी हम बात करेंगे, इसी का एक एग्जाम्पल लेंगे समतल के अंदर आगे। तो ये हुए गोलाकार तरंगाग्र। अब आपको देखो बोर्ड एग्जाम के अकॉर्डिंग, कंपटीशन एग्जाम के अकॉर्डिंग देखें तो इनमें दो बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। गोलीय तरंगाग्र के लिए स्रोत कैसा होना चाहिए, बिंदु समान स्रोत से तरंगाग्र कैसे होते हैं। गोलीय तरंग, गोलीय तरंगाग्र नहीं लिखा जाता, ये लिखा जाता है बिंदु समान स्रोत से निर्मित तरंगाग्र का चित्र बनाइए। क्लियर? एक नंबर में है, इन तीन में से चौथा क्वेश्चन नहीं बनेगा इसके अंदर, ये तीन ही क्वेश्चन इसके अंदर बनेंगे। दूसरी बात आती है फिर बेलनाकार तरंगाग्र। belnakar tarangara कब होगा? अगर स्रोत रेखीय हो, जैसे सीएफएल है, सीएफएल बल्ब तो गोलाकार हो गया ना, इसको बिंदु समान मान लिया, या बड़ी वाली ट्यूबलाइट है, लंबी वाली, तो अगर स्रोत कैसा हो, ये बात वैसे इसमें महत्वपूर्ण है भी, स्रोत कैसा होना चाहिए, उसे बनेंगे कैसे और डायग्राम कैसे बनेगा। स्रोत कैसा होना चाहिए? रेखीय। रेखीय मतलब छड़गी तो समान हो, ऐसे है, ये है रेखीय, हो गया रेखीय।
तो अगर जब बिंदु समान था तब तो क्या हो गया, सब तरफ निकल रहे हैं, इसमें भी निकल तो सब तरफ रहे हैं, इस तरह से है, इधर भी जा रहे हैं, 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 ऊपर वाले पॉइंट से भी रोशनी आ रही है, इधर जा रही है सब तरफ, इस वाले पॉइंट से भी आ रही है, इधर जा रही है। तो जितनी दूरी पर आप यहाँ जाएंगे, इधर इधर जाएंगे, इधर जाएंगे, उन सब बिंदुओं को बिंदु पथ मिलाएंगे। इसी तरह से वैसा बिंदु पथ ऊपर की ओर भी बनेगा और ऊपर की ओर भी बनेगा, उन सभी सतहों को बनाएंगे तो कैसी बन जाएगी, एक बेलनाकार सतह बन जाएगी। इसीलिए इसमें इस तरह के तरंगाग्रों का निर्माण होता है। इसको इस तरह से बना सकते हैं अपने समझने के लिए कि ये तरंगाग्र इस तरह से सब दिशाओं में जा रहे हैं, इसमें भी इसी तरह से जा रहे हैं, इसमें भी इसी तरह से जा रहे हैं, इस तरह सब दिशाओं में। तो ये जो स्रोत है वो कैसा है, रेखीय है। अब पूछते हैं रे, वही बात फिर रिपीट कर रहा हूं मैं, रेखीय स्रोत से तरंगाग्र कैसे बनते हैं, बेलनाकार। बेलनाकार तरंगाग्रों के निर्माण के लिए स्रोत कैसा होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, रेखीय। ठीक है, रेखीय स्रोत से निर्मित तरंगाग्र का चित्र बनाइए। क्लियर। अब बात आती है समतल तरंगाग्र। समतल तरंगाग्र के लिए स्रोत जो है वो कैसा हो सकता है, दोनों तरह का हो सकता है, बिंदु समान भी हो सकता है और रेखीय भी हो सकता है। रियल में डायरेक्ट कोई समतल तरंगाग्र होता ही नहीं है, वास्तव में तो डायरेक्ट कोई समतल तरंगाग्र नहीं होता है। फिर कैसे लेते हैं समतल तरंगाग्र, कैसे लेते हैं? अगर अगर गोलाकार तरंगाग्र हैं और वो गोले बड़े होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, जैसे जैसे स्रोत से दूरी बढ़ती जाएगी गोले क्या होते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे। जैसे पृथ्वी भी सेम पृथ्वी वाला कंसेप्ट ले सकते हैं इसमें, पृथ्वी भी गोलाकार है, ठीक है, लेकिन हम चलते चलते थोड़े घूम जाते हैं या गिर जाते हैं, क्यों? <laughs> क्या होता है हमारे लिए तो पृथ्वी क्या दिखती है, बिल्कुल प्लेन दिखती है। क्यों दिखती है? अगर पृथ्वी इतनी होती, अगर इतनी होती, हम यहाँ खड़े होते हैं तो अगला पैर हम यहाँ रखते हैं और तीसरा पैर हम यहाँ रखते हैं तो टेढ़े हो जाते हैं और फिर बाद में गिर जाते हैं। लेकिन क्या है, पृथ्वी क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या बहुत ज्यादा है, कितनी, 6400 किलोमीटर है, तो उसके अनुसार इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल भी बहुत ज्यादा है। अब पृथ्वी है इतनी बड़ी, इतनी बोर्ड पे तो कैसे आएगी इतनी बड़ी, <laughs> ऐसे हैं, यहाँ खड़े हैं। अब तुम यहाँ जाओगे तो भी सीधा है, यहाँ जाओगे तो भी सीधा है, यहाँ जाओगे तो भी सीधा है, यहाँ जाओगे तो भी सीधा है। तो हमारे लिए क्या हो गया, ये समतल तरंगाग्र हो गया, समतल जगह हो गई हमारे लिए। है तो गोला ही उसके अंदर, लेकिन जब त्रिज्या बहुत ज्यादा हो जाएगी तो ये किसकी, इसका कोई पार्ट जो है वो किसकी तरह बिहेव करेगा, एक सीधी रेखा की तरह, समतल जगह की तरह बिहेव करेगा। सेम वही बात है, पूछ ले समतल तरंगाग्र किससे निर्मित होते हैं, तो रेखीय स्रोत भी हो सकता है और बिंदु समान स्रोत भी हो सकते हैं। क्लियर।
अब कैसे बनते हैं? जब रेखीय स्रोत या बिंदु समान स्रोत से उत्पन्न तरंगाग्र, चाहे वो बेलनाकार है चाहे वो गोलाकार है, उसको अधिक दूरी पर, उसके किसी भाग को अधिक दूरी पर लिया जाए तो वो एक समतल तरंगाग्र की तरह व्यवहार करता है। कैसे? जैसे यहाँ है, ये तो है बिंदु समान स्रोत, कैसा? बिंदु समान स्रोत है ये, और यहां से ये निकले गोलाकार तरंगाग्र, ऐसे निकलेंगे। अब देखो, अब इसको जब बहुत दूरी तक, जैसे सूर्य से आने वाली किरणें, उनको भी हम सीधी रेखाएं बनाते हैं, पूरी किरण प्रकाशिकी हमने पढ़ ली रे ऑप्टिक्स, उसमें क्या करते हैं हम सीधी सीधी लाइन बनाते हैं, प्रकाश किरण ये आ रही है, इनके लंबवत खींची गई रेखा प्रकाश किरण कहलाती है, हम आगे बात करेंगे उसमें। <clears throat> तो यहाँ क्या होगा, इसका कोई अगर भाग देखें, इसका भाग यहाँ तो ये पूरा गोलाकार दिख रहा है क्योंकि ये तो स्रोत के बिल्कुल पास है। जैसे जैसे दूर बढ़ते जाएंगे ये गोला बड़ा होता जाएगा, तब इसका कोई एक टुकड़ा देखेंगे हम, यहाँ से देखें तो हमें ये इसकी लाइन लगाएंगे तो सीधी लगेगी, यहाँ से देखें इसकी जब हम लाइन लगाएंगे तो ये सीधी लगेगी, हमें पता ही नहीं चलेगा कि ये किसी गोले का भाग है क्या। तो ये जो ए बी पार्ट हमने ले लिया, ये हमने पी क्यू पार्ट ले लिया, तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, ये एक plane wavefront की तरह बिहेव करेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपको समतल तरंगाग्र के बारे में कहा जाए तो स्रोत कैसा भी हो सकता है, बिंदु के समान भी हो सकता है और रेखीय भी हो सकता है। दूसरी बात, अगर आपको बेलनाकार तरंगाग्र कहा जाए तो स्रोत रेखीय होना चाहिए। ये डायग्राम इसका यही है भी, अगर कहें डायग्राम बनाना तो यही डायग्राम बनाना, इसी तरह से बनाना है हमें। और अगर गोलीय तरंगाग्र कहा जाए तो अब देखो इसके अंदर छह क्वेश्चन है आपके पास, तीन प्लस सॉरी नौ है, तीन प्लस तीन प्लस तीन। तो गोलीय तरंगाग्र किससे निर्मित होते हैं? बिंदु समान स्रोत से। बिंदु समान स्रोत से कौन से तरंगाग्र बनते हैं? गोलीय। चित्र बनाओ, तीनों बातें इसमें। तो ये बातें आप इस तरह से आप इसको लिख लें तो शॉर्ट क्वेश्चन आपको आ जाएगा। अगर यूं कहे भाई गो-, गोलीय तरंगाग्र को परिभाषित करो तो परिभाषा भी यही है, कुछ अलग नहीं है। अब जब आप लिखोगे तो सेंटेंस भी बन जाएगा कि बिंदु समान स्रोत से निर्मित होने वाले तरंगाग्र गोलीय तरंगाग्र कहलाते हैं। बन गई परिभाषा, वही बात है, ठीक है। तो बाकी हम इसके बारे में आगे आगे पढ़ेंगे हाइगेंस का तरंग सिद्धांत, उसमें ये सारी थ्योरी काम आने वाली है, इसको समझ लें आप, लिख लें, नोट्स थोड़ा सा प्रॉपर बना लें, सुन के समझ गए। बाकी बात करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप इसको रिवाइज कर लें।